बच्चे को बहुत ज़्यादा फ़ोन, टीवी दिखाना ये बहुत ज़्यादा आजकल चल रहा है क्योंकि पेरेंट्स भी बिज़ी हैं और कई और चीज़ों की वजह से कि बच्चे को खाना खिलाना है या बच्चे को एंगेज करना है, इस वजह से। पर क्या आप जानते हैं कि बच्चे को उनकी एज के हिसाब से कितना टीवी या मोबाइल दिखाना चाहिए? क्या आप जानते हैं कि बच्चे को ज़्यादा मोबाइल दिखाने से बच्चे की हेल्थ पर इसका क्या असर पड़ता है? और अगर आप इस चीज़ को कम करना चाहते हैं तो आप इसको कैसे कम कर सकते हैं? जो चीज़ें मैं आपको बताऊंगी ना, ये चीज़ें सुनकर आप अपने बच्चे को फ़ोन देने से पहले एक बार ज़रूर सोचेंगे। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपके baby की एज क्या है और अपने baby को आप कितना स्क्रीन टाइम देते हैं, यानी कि कितना मोबाइल या टीवी दिखाते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि बच्चे को ज़्यादा स्क्रीन टाइम देने से, ज़्यादा टीवी, मोबाइल वगैरह दिखाने से बच्चों की हेल्थ पर क्या असर पड़ता है। सबसे पहली चीज़, बच्चे की आंखों पर इसका बहुत गलत असर पड़ता है। आप देखोगे कि बच्चा अगर बहुत ज़्यादा देर तक मोबाइल वगैरह देख रहा है तो बच्चे ना आंखों को कुछ इस तरह से करने लग जाते हैं, बच्चे की आंखों की रोशनी बहुत जल्दी जो है कम हो जाती है। बच्चों को बहुत छोटी उम्र में जो है स्पेक्स यानी चश्मे लगने लग गए हैं। तो ये ज़्यादा स्क्रीन टाइम देने की वजह से है। इसके अलावा ज़्यादा स्क्रीन टाइम देने की वजह से बच्चों का बाहर घूमना फिरना या बाहर पार्क में खेलने में इंटरेस्ट कम होता जा रहा है और बच्चे जो हैं घर पर ही बैठकर मोबाइल या टीवी देखना ज़्यादा पसंद करते हैं, जिससे कि उनमें मोटापा भी ज़्यादा बढ़ने लग गया है। इसके अलावा जो बच्चे ज़्यादा फ़ोन, टीवी वगैरह देखते हैं उनमें एक एडिक्शन भी देखा गया है। आप देखेंगे कि जब भी बच्चे से आप फ़ोन ले लेते हो वापस तो बच्चा एकदम से बहुत रोने लग जाता है, बहुत इरिटेटेड हो जाता है, हर चीज़ें फेंकने लग जाता है या चिल्लाने लग जाता है। तो ये एक तरह का एडिक्शन है। इसके अलावा ज़्यादा स्क्रीन टाइम आपके बच्चे के नर्वस सिस्टम पर भी असर डाल रहा है। बच्चा बहुत देर तक किसी चीज़ पर कंसंट्रेट नहीं कर पाएगा, बच्चे के दिमागी विकास पर असर पड़ता है। बच्चा जो है लोगों के साथ घुलना मिलना जो है ज़्यादा पसंद नहीं करता है। बच्चे को सिर्फ अपना वो टीवी या मोबाइल चाहिए और उसके साथ ही वो बहुत ज़्यादा पसंद करता है। लोगों से बातचीत करना भी उसको बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है। मान लीजिए आपका छोटा baby है, जो छोटा baby है वो आसपास की चीज़ें देखकर कितनी सारी चीज़ें सीख सकता है, पर जब आपका baby जो है फ़ोन में घुसा होगा या फिर टीवी देख रहा होगा बहुत ज़्यादा, तो वो जो है आसपास की चीज़ों पर बिल्कुल भी वो ऑब्जर्व नहीं करेगा और इससे जो चीज़ें वो नहीं सीख सकता था वो नहीं सीख पाएगा। इसके अलावा ज़्यादा टीवी देखने से आपके बच्चे में स्लीप प्रॉब्लम्स भी देखने को मिलती हैं, यानी कि बच्चे अच्छी नींद नहीं लेते हैं, सोते हैं तो बहुत जल्दी उठ जाते हैं। और देखिए जब बच्चे की नींद अच्छी नहीं होगी तो बच्चे के ग्रोथ पर भी असर पड़ता है। तो देखा आपने फ्रेंड्स, ये जो सारी चीज़ें हैं ये आपके बच्चे के लिए कितनी गलत हैं। हमारे टाइम में देखा था ना आपने कि क्या होता था कि हम लोग जो है अपने फ्रेंड्स के साथ खेलते थे, बाहर जाते थे, फ़ोन टीवी वगैरह इतना नहीं होता था, तो हम लोग फिजिकल एक्टिविटी ज़्यादा करते थे। पर ये चीज़ें धीरे धीरे करके कम हो रही हैं, जो कि बच्चे की हेल्थ पर गलत असर डाल रही हैं। तो आपको इनमें ध्यान देना है। पहली चीज़ तो आपको समझनी होगी कि आपके बच्चे को अपनी उम्र के हिसाब से कितना टीवी, कितना मोबाइल, यानी कि कितना स्क्रीन टाइम उसको मिलना चाहिए। तो चलिए वो जान लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं ज़ीरो से लेकर टू इयर्स तक के बेबीज़ की, यानी कि न्यूबॉर्न baby से लेकर दो साल तक का जब आपका बच्चा होता है उसको कितना स्क्रीन टाइम आपको देना चाहिए। तो देखिए कुछ ऐसे स्टडीज़ हैं जिनमें ये बताया गया है कि आपका baby जब ज़ीरो से टू इयर्स का होता है तो आपको इसमें baby को स्क्रीन टाइम बिल्कुल नहीं देना चाहिए, ना टीवी ना मोबाइल आपको नहीं देना है।
अब हाँ, मैं बोल रही हूँ बिल्कुल नहीं देना है, पर ऐसा होता है कई बार आप पेरेंट हैं, आप बाहर गए हैं, आप बच्चे से बात करना चाहते हैं, दादा दादी नाना नानी कोई बात करना चाहते हैं बच्चे से, तो आप बच्चे को वीडियो कॉल करके दिखाते हैं। तो ऐसे में आपको ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा वीडियो कॉल नहीं करनी, थोड़ी बहुत आप करा सकते हैं, पर फ़ोन को थोड़ा दूर रख कर ही बच्चे से कॉल कराएं। पर इसके अलावा बच्चे को अगर आप स्क्रीन टाइम नहीं देंगे तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि जो शुरुआत के दो साल होते हैं ये बच्चे का सीखने का टाइम है। बच्चा नई चीज़ों से खेलेगा, टॉयज़ से खेलेगा, आसपास की चीज़ें देखेगा, तो इससे बच्चा बहुत ज़्यादा चीज़ें जो है लर्न करता है। नेक्स्ट आता है एज ग्रुप दो साल से लेके पाँच साल तक के बच्चों का। तो ये जो एज ग्रुप होता है इसमें स्टडीज़ के अकॉर्डिंग आप पूरे दिन में एक घंटा तक बच्चे को स्क्रीन टाइम दे सकते हैं। फिर बात आती है पाँच साल से बड़े बच्चों की, तो उनको आपको पूरे दिन में बस दो घंटे का स्क्रीन टाइम देना है, इससे ज़्यादा टीवी आपको बच्चे को नहीं दिखाना चाहिए। अब मैंने आपको बता दिया कि किस उम्र के बच्चों को कितना आपको स्क्रीन टाइम देना है, पर आपको ये ध्यान रखना है कि पहली चीज़ तो आप बच्चे को मोबाइल देना तो बिल्कुल ही बंद कर दें, क्योंकि बच्चा जब मोबाइल में कुछ चीज़ें देखता है तो देखिए मोबाइल में आपका कोई कंट्रोल नहीं है, बच्चा ऐसे ऐसे करके जो रील्स और शॉर्ट्स देखता है वो सबसे ज़्यादा गलत है। पहली बात तो ये रील्स और शॉर्ट्स बच्चों के लिए होते ही नहीं हैं, कुछ ऐसी चीज़ें इसमें होती हैं जो कि बच्चों को देखनी नहीं चाहिए, सुननी नहीं चाहिए। और इस एज में जब बच्चा ये चीज़ें देखता है और सुनता है, आप खुद देखोगे कि बच्चा कुछ ऐसे वर्ड्स यूज़ करता है, कुछ ऐसी चीज़ें करता है जो शायद उसको नहीं करनी चाहिए। और आपको ये देखना है कि जब मान लीजिए आप बच्चे को टीवी दिखा रहे हैं तो टीवी पर देखिए पहली बात तो आपका कंट्रोल रहेगा कि बच्चा क्या चीज़ देख रहा है, क्या चैनल देख रहा है, और आपको ऐसी चीज़ें लगानी है जिसमें कि बच्चा, जैसे मैंने बताया कि कुछ चीज़ें सीखे, राइम्स और कुछ एक्टिविटीज़ है, बहुत सारे चैनल्स होते हैं जो कि मैं आपके साथ शेयर करूँगी जिससे बच्चा कुछ चीज़ें सीख सकता है। सिर्फ फालतू के चैनल्स बच्चे को नहीं दिखाना है कि कोई व्लॉग चल रहा है तो हमने बच्चे के लिए वो लगा दिया क्योंकि हमारा इंटरेस्ट इसमें है, तो ये चीज़ आपको नहीं करनी है। अब लास्ट में हम जानते हैं कि बच्चे का स्क्रीन टाइम कम करने के लिए हम पेरेंट्स को क्या करना चाहिए। सबसे पहली चीज़ तो अपने घर में एक रूल सेट कर दें कि बच्चे के एज के अकॉर्डिंग, जैसे मैंने बताया कि भाई इस एज ग्रुप के बच्चों को इतना स्क्रीन टाइम मिलना चाहिए, तो आपके बच्चे की जो भी एज है उसके अकॉर्डिंग एक टाइम सेट कर लें कि पूरे दिन में हम बस इस इस टाइम जो है टीवी देखने वाले हैं और उसी टाइम पर आपको टीवी ऑन करना है। नंबर टू, अगर आप बच्चे में टीवी मोबाइल की आदत को कम करना चाहते हैं तो आपको भी ध्यान रखना है कि आप बच्चे के सामने ज़्यादा टीवी या मोबाइल ना देखें। पेरेंट्स आजकल बहुत ज़्यादा फ़ोन पर लगे रहते हैं, तो आपको कोशिश करनी है कि बच्चे के सामने बहुत ज़्यादा मोबाइल वगैरह आप यूज़ ना करें और बच्चे के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड करें। बच्चे को टीवी मोबाइल से अगर आपको दूर रखना है तो आपको बच्चों को एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व कराना पड़ेगा। बच्चे को कलरिंग करने दीजिए, जो बच्चे की एज है उसके अकॉर्डिंग एक्टिविटीज़ करने दीजिए, घर में आप जो काम कर रहे हैं उसमें बच्चे को इन्वॉल्व कराइए और साथ ही साथ बच्चे को कुछ देर पार्क में ज़रूर लेकर जाएँ। तो जो चीज़ें मैंने बताई हैं प्लीज़ उनका ज़रूर ध्यान रखें ताकि आपके बच्चे का अच्छा ग्रोथ हो, अच्छा डेवलपमेंट हो। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आया तो और पेरेंट्स के साथ भी आप इसे शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.